हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको इस वीडियो में। तो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं जो गति जो है, गति चैप्टर को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और उसमें स्पेशली हम किसको डिस्कस करेंगे, जो गति का जो समीकरण है उसका हम पहला वाला जो समीकरण है उसको यहाँ पे प्रूव करेंगे, ठीक है। सो पहले तो हम बात कर लेते हैं समीकरण क्या क्या है। अगर हम गति बात करते हैं, गति का तीन समीकरण है जो कि हम जानते हैं। जो है पहला वाला समीकरण को आज हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि ये समीकरण जो है ग्राफीय विधि से, ओके, सो हमने इसलिए हेडिंग लिखा है ग्राफीय विधि से गति के समीकरण। तो गति के जो समीकरण है ग्राफ से हम कैसे निकालते हैं उसको हम देखेंगे। इसको मैं समझाऊंगा कि आखिरकार ये ग्राफ से हम इसको कैसे पा रहे हैं या फिर ये जो समीकरण है हमको कैसे मिल रहा है, ठीक है, उसको। सो क्यों जब भी कि मैं पढ़ रहा था, जब मैं आ, आपके CLASS में था, तो उस समय क्या होता था कि ये जो समीकरण जो है हमको पूरा लिख लिया हमने, लेकिन हमको समझ में नहीं आती थी कि वो आखिरकार आया कैसे, ठीक है। तो डेराइव कैसे हुआ, डेराइव करने वाला। सो मैं आपको आ, समझाने की कोशिश करूंगा कि बहुत आसान तरीके से उसको हम कैसे समझ सकते हैं और आखिरकार वो होता क्या है, ठीक है। सो इसको मिटा देता हूं और यहाँ पे ग्राफ पे स्टार्ट करता हूं, ठीक है। ग्राफ पे स्टार्ट करूंगा और आज का हमारा जो टॉपिक होगा जो ग्राफीय विधि से गति के समीकरण, लेकिन कौन सा समीकरण, जो समीकरण आपका v equal to u plus A T जो है, ये वाला समीकरण को हम आज क्या करेंगे, इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। सो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो, ठीक है। सो आपको क्या करना है, आपको पहले एक स्टोरी समझ लीजिए। स्टोरी मतलब एक छोटा सा स्टोरी बोलता हूं। क्या स्टोरी बोलता हूं आपको, देखिए एक रास्ता है, ठीक है। अब इसी को हम फिर ग्राफ, ग्राफ में काम करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। एक रास्ता है, यहाँ पे एक एक वस्तु बैठा हुआ है, कोई भी एक वस्तु है, मान लीजिए गाड़ी वाड़ी जो भी हो सकता है, कुछ एक वस्तु है, ठीक है। सो ये एक वस्तु क्या है, गति में है, ठीक है, वेग में है। सो ये क्या है, इसका वेग है, वेलोसिटी है। सो स्टार्टिंग का इसका जो वेलोसिटी था, मतलब वेग था, यू था। मान लीजिए कोई एक वस्तु है, रास्ते पे जा रहा है, तो इसका स्टार्टिंग का जो वेग था, वेग मतलब वेलोसिटी जो था, यू है। और चलते चलते गया, समय टी लिया उसने, कुछ समय लिया, कुछ तो कुछ समय तो लगेगा, पांच मिनट दस मिनट या जो भी जितना भी समय लगा उसको हमने टी बोला। तो टी समय के बाद ये वस्तु यहाँ पे पहुंच गया, ठीक है, यहाँ पे पहुंच गया और इसका वेलोसिटी हो गया, इसका वेग हो गया भी, इसका वेग क्या हो गया, भी हो गया, ठीक है। एक वस्तु था, पहले यू वेग से जा रहा था, बाद में टी समय के बाद क्या हुआ, वो भी वेग के स्पीड से मतलब जा रहा है, ठीक है। सो अब हम इस चीज को ग्राफ में डालेंगे और उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो हमको ये चीज मिल जाएगा। लेकिन याद रखना है आपको क्या है, एक समान, ओके, एक समान त्वरण, एक समान त्वरण उत्पन्न होने वाला वस्तु में ही क्या होगा, ये समीकरण हम उसको प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। पहले तो आपको समझ में आया होगा हमने क्या बोला, ठीक, ओके। अब यहां पे आइए ग्राफ पे, ग्राफ पे आइए मतलब इस पोर्शन पे आइए, यहां पे आइए। सो मान लीजिए यहां पे मैंने एक्सिस बनाया, ओके, ग्राफ तो ऐसा ही होता है ना, इस तरह का होता है ग्राफ। सो यहाँ पे बहुत सारा लाइन लाइन होगा, अगर आपका ग्राफ पेपर में देखोगे तो मैं वो लाइनिंग नहीं ड्रॉ करूंगा। सो इधर में मैंने लिखा है वेग, इस साइड में ऊपर डायरेक्शन में क्या है वेग, और इधर में समय, ठीक है। सो मान लीजिए कोई एक वस्तु है, अभी जो मैंने बताया था, स्टोरी बताया था, कोई एक वस्तु है इस पॉइंट पे है, स्टार्टिंग में क्या है, ये मान लीजिए ये ए है, क्या है, ये ए है, पॉइंट दिख रहा होगा आपको। इस पॉइंट पे एक वस्तु है और उसका क्या है, उसका जो वेग है यू है। एक वस्तु है और कौन सा पॉइंट पे है, ए पॉइंट पे है, ए पॉइंट पे है, उसका वेग क्या है, यू है। अब क्या हुआ, ये वस्तु जो है अब चलना शुरू कर दिया, मतलब चल ही तो रहा था, चल रहा था, लेकिन वो धीरे धीरे करके उसका स्पीड थोड़ा सा बढ़ने लगा, बढ़ते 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 गया। इस प्रकार से ये वस्तु जा रहा है, जा रहा है। देखिए वस्तु जब जा रहा होता है तो इस प्रकार का हमको लाइनिंग मिलेगा, क्योंकि स्पीड उसका बढ़ रहा है, ठीक है, इस तरह से जा रहा है और यूनिफॉर्मली जा रहा है, मतलब एक समान इसका क्या है, वेग में जो अंतर हो रहा है एक समान अंतर हो रहा है समय अंतराल पे। सो देखिए ऐसे जा रहा है, जाते जाते आप चीज याद रखिए, जब ये वस्तु जा रहा है तो समय भी तो जा रहा होगा, है कि नहीं। इधर से वस्तु जा रहा है, सो वस्तु इस तरह से जा रहा है तो समय भी तो जाएगा, समय तो रुका नहीं रहेगा। दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड ऐसा होते होते तो समय भी पहुंच गया। समय इसने क्या लिया, तो पहुंचते पहुंचते क्या हुआ, ये चीज जो है इस पॉइंट पे पहुंच गया। ओके, इस पॉइंट को हम बी बोलते हैं, क्या बोलेंगे इसको, बी बोलेंगे। अब यहां पे पहुंचने के बाद क्या हुआ, इसका जो वेग था, इसका वेग क्या हो गया, भी हो गया। इसका वेग क्या हो गया, मान लीजिए इस पॉइंट पे इसका वेग क्या हो गया, भी हो गया। ओके, इस पॉइंट पे पहुंचने के बाद इसका वेग भी, तो अच्छे से लिखता हूं, इसका वेग क्या हो गया, भी हो गया। ओके, सो अब आपको क्या करना है, देखिए हमने एक स्टोरी बना दिया, वस्तु जा रहा है इस प्रकार से, इस पॉइंट पे पहुंचने के बाद इसका वेग क्या हो गया, भी हो गया, उस पॉइंट को हमने बी बोल दिया। ओके, अब आपको क्या करना है, यहां से यहां तक पहुंचा, ठीक है, यहां तक पहुंचने के लिए इसको समय कितना लगा, टी समय लगा, कितना लगा, टी, समय टी लगा। तो इस पॉइंट को मैं यहां से यहां तक का जो समय अंतराल है उसको मैं क्या बोलूंगा, उसको मैं बोलूंगा सी। ठीक है, इसका नाम, नाम दे दिया सी। अब क्या करेंगे, अब लाइनिंग खींचिए यहां से, ठीक है, इसको जोड़ दीजिए पूरा। आपको क्या होना चाहिए, जो लाइनिंग जो होगा आपका लंब होना चाहिए, परपेंडिकुलर लाइन होना चाहिए। इस तरह से हमने एक लाइन यहां से खींचा, ठीक है, सो स्ट्रेट लाइन, तब ना हमको सी मिलेगा। यहां पे, यहां पे हमको सी मिला, ठीक है, यहां पे सी मिला। उसी प्रकार से इसको इधर खींच दीजिए, इसको लाइन खींच दीजिए यहां पे, इससे सीधा सीधी होना चाहिए आपको, ठीक है ना, इससे सीधा सीधी लाइन आप खींच रहे हो, मतलब आपको सम समांतरल लाइन जो होना चाहिए, ठीक है, समांतरल होना चाहिए। सो ये अब हो गया हमारे पास में, ये हो गया ई, इस पॉइंट को हमने ई बोला, ठीक है। अब यहां पे भी खींचिए, इसके साथ खींचिए एक लाइन सीधा, डॉटेड डॉटेड लाइन खींच दिया, ओके, डॉटेड डॉटेड लाइन खींच दिया, इसको हमने बोल दिया डी। ओके, इसको हमने क्या बोल दिया, डी, डॉटेड डॉटेड लाइन खींचा और उसको हमने बोल दिया डी, ठीक है। सो यहां पे देखिए, इसको भी हमको डॉटेड ही करना था, इसको भी हमको क्या करना है, डॉटेड ही करना है, क्योंकि हमने लाइन बाद में ड्रॉ किया ना, तो डॉटेड डॉटेड लाइन इस तरह से हम इसको कर देते हैं। थोड़ा समझिएगा, ठीक है, क्या क्या किया मैंने, ओके, सो पहले क्या किया, वस्तु इस पॉइंट पे था, ये धीरे धीरे करके चलना शुरू किया, चलते चलते पहुंच गया पॉइंट बी पे। पॉइंट बी पे पहुंचने, पहुंचते समय उसका वेग क्या हो गया, उसका वेग हो गया v, और यहां से यहां तक पहुंचने के लिए उसको समय कितना लगा, टी, क्योंकि इस ये जो एक्सिस है, ये जो कक्ष है, इसमें हमने समय को लिया है, तो समय को तो हम यहीं पे लिखेंगे, ठीक है, समय को यहाँ पे लिखेंगे और जो वेग जो है यहाँ पे लिखेंगे। तो इस पॉइंट पे देखिए, जैसे कि हमने यहाँ पे वेग लिखा था, इस पॉइंट पे यहाँ पे जब पहुंचा, मतलब इससे सीधा सीधी हमने खींचा है ना, तो ये पॉइंट पे इसका क्या हो जाएगा, वेग हो जाएगा भी, ठीक है, ये पॉइंट पे इसका वेग हो गया भी, तो ए पे यू था और यहाँ पे भी हो गया। अब हम इसको कैसे कर लेंगे, ठीक है, आप देखिए ये तो हमने काम कर दिया, कैसे हुआ मैंने बता दिया। अब लिखना है, मान लिया, हमने क्या मान लिया, मान लिया वस्तु का, देखिए अब लिखने वाला पोर्शन, ठीक है, सो मान लिया वस्तु का प्रारंभिक, मान लिया वस्तु का प्रारंभिक वेग u metre पर सेकेंड है, okay, u metre, metre per second में था, u metre पर सेकेंड है। टी समय अंतराल के बाद, टी समय अंतराल, ओके, टी समय अंतराल कितना समय लगा, टी समय अंतराल वस्तु का अंतिम वेग, ओके, अंतिम वेग v metre per second, v metre per second है, ठीक है। सो पहला हमने क्या लिखा, हमको एक ठो कॉन्सेप्ट मान लेना पड़ेगा। हमने मान लिया जो वस्तु जो है पहले स्टार्टिंग में जा रहा था, लेकिन आपको और एक चीज यहाँ पे लिखना जरूरी है, क्या है, जो वस्तु जो है एक समान त्वरण उत्पन्न कर रहा है, ठीक है। सो एक समान त्वरण उत्पन्न करने वाला वस्तु ही क्या करेगा, ये जो इक्वेशन को है, अ, सपोर्ट करेगा, ठीक है। सो मान लिया एक, अ, व-, अ, वस्तु का प्रारंभिक वेग you metre पर सेकेंड है, टी समय अंतराल के बाद, मतलब टी समय हुआ, जब टी समय कंप्लीट हुआ, टी टाइम लिया उसने, टी समय अंतराल के बाद, के बाद, बाद, ठीक है, बाद यहाँ पे छूट गया, टी समय अंतराल के बाद वस्तु का अंतिम वेग भी मीटर पर सेकेंड है। तो अब ये तो हमने स्टेटमेंट लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखिए जब सब कुछ आपको ग्राफ से ही मिलेगा, सब कुछ जो हमने लिखा है ग्राफ से ही मिलेगा, ठीक है। सो हमको क्या लिखना है, जब त्वरण का अगर हम बात करते हैं, त्वरण, त्वरण का मतलब क्या होता है, त्वरण मतलब होता है आपका वेग में अंतर, ओके, वेग में परिवर्तन या फिर अंतर, परिवर्तन, वेग में परिवर्तन और यहां पे समय अंतराल, ओके।
समय अंतराल, ठीक है, वेग में परिवर्तन और समय अंतराल, ठीक है, इतना तो आपको समझ में आया। ये लिखने के बाद आपको क्या लिखना है, वेग में परिवर्तन या फिर समय अंतराल। सो अब त्वरण को हम क्या इससे रिप्रेजेंट करते हैं, त्वरण को हम लिखते हैं ए, याद होगा त्वरण को हम क्या लिखते हैं, ए। ओके, अब वेग में परिवर्तन क्या हुआ है, वेग में परिवर्तन तो आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो, जो स्टार्टिंग का जो वेग था, वेग में परिवर्तन मतलब जो भी से हमको you minus करना है। देखिए यहां से लेके यहां तक वेग में परिवर्तन में हम क्या लिखेंगे, यहां पे वेग में परिवर्तन मतलब ये बी से लेके सी तक, ओके, बी से लेके सी तक जो था ये था पूरा का पूरा वेग है बी सी अंतर मतलब, और इसको घटा देना है, किसको, इसको घटा देना है आपको, ठीक है। यहाँ पे मैं और एक चीज बना देता हूं, यहाँ पे इस प्रकार से, यहां से इतना ये यू है, ठीक है, और ऊपर से लेके यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक क्या है आपका, ये है आपका भी, ठीक है। सो, क्योंकि फिगर दिख रहा है आपको, सो, यहां से लेके यहां तक u है और यहां से यहां तक v है, तो हमको जो अंतर जब बताना है, परिवर्तन जो अंतर चाहिए, तो BC से ये जो पूरा का पूरा BC है उसमें से आपको क्या घटाना पड़ेगा, DC घटा देना पड़ेगा। क्या घटाना पड़ेगा, DC। BC में से क्या घटाना है आपको, डीसी आपने घटा दिया। उसके बाद, उसके बाद क्या है, समय अंतराल में क्या लिखोगे आप, समय अंतराल में ये जो है ओसी, समय अंतराल में क्या है ओसी, जब लिखना होगा ग्राफ से तो ओसी लिखा। ओके, अब इसका वैल्यू पुट कर देंगे, इसका वैल्यू पुट कर देना मतलब क्या है, बीसी का मतलब क्या है बेटा, बीसी का मतलब क्या हो गया, बीसी मतलब भी, बीसी का मतलब क्या होता है भी माइनस डीसी का मतलब क्या है, डीसी का मतलब है you, DC का मतलब क्या हो गया यू, और ओसी का मतलब क्या हो गया, ओसी का मतलब हमने ग्राफ में क्या लिया था टी। देखिए ग्राफ से ही सब कुछ आया है। ओके, बीसी का मतलब हो गया भी और डीसी का मतलब हो गया यू और ओसी का मतलब हो गया टी। तो सब कुछ हमने यहां से अंतर कर दिया है ना, चेंज कर दिया। उसके बाद अभी आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। क्रॉस मतलब इसके साथ इसको इंटू कर देना है। सो ये दोनों को मैं इस साइड लिख लेता हूं। सो हमारे पास आ गया v minus u equal to A T. A T मतलब इसको और इसको गुणा कर दिया, ए टी हो गया। अब हमको क्या चाहिए, अब हमको चाहिए v, v बराबर ये माइनस था उधर चला गया प्लस हो गया u plus A T, ठीक है, u plus A T. तो हमको क्या मिल गया, हमारा जो समीकरण था वो हमको मिल गया v equal to u plus A T. अब यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे साइड पे आप लिख देंगे v बराबर क्या है, v बराबर है हमारा पास अंतिम वेग, v बराबर क्या है अंतिम वेग, ठीक है, v का मतलब है अंतिम वेग, u का मतलब है प्रारंभिक वेग, थोड़ा सा कम लिख रहा है ये प्रारंभिक ओके, प्रारंभिक वेग, और ए का मतलब है त्वरण, ए का मतलब है, ए का मतलब है त्वरण। उसके बाद क्या बच गया हमारे पास, टी का मतलब है समय अंतराल, टी का मतलब है समय अंतराल। इस प्रकार से हमारा सारा काम हो जाता है, ठीक। सो बच्चों क्या करना है मैंने आपको बताया सिंपल से, ये जो ग्राफ जो है आपको एग्जाम में आप इस तरह से लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन बताना है कि वो जो वस्तु जो है एक समान त्वरण के साथ में आ, चल रहा है, ठीक है। सो इस प्रकार से आप इसको प्रूव कर सकते हो। तो प्रूविंग मैंने यहाँ पे पहला वाला प्रूविंग बताया कि जो v equal to U plus A T हमको कैसे मिलता है उसको यहाँ पे हमने बताया। इसके बाद जो है दो इक्वेशन और बच गया, दूसरा वाला वीडियो में बात करूंगा। दूसरा वाला क्या है, S equal to S equal to U T plus half A T square है, और तीसरा वाला क्या है, v square minus U square equal to two A S, वो भी हम प्रूविंग करेंगे, ठीक है। सो आशा करता हूं ये वाला चीज आपको समझ में आया कि ये जो ये जो इक्वेशन जो है, ये जो समीकरण है हमको कैसे मिला है, आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching, God bless you.